Hello दोस्तों, आज की इस Video Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं SECAM System के बारे में। ठीक है, SECAM System आपको बहुत आसानी से इस Video Lecture में समझ में आएगा। इससे पहले हम लोग देख चुके हैं जो पाल सिस्टम होता है उसके बारे में भी देख चुके हैं और जो ntsc system होता है उसके बारे में भी देख चुके हैं। तो इस Video Lecture में हम लोग कवर करेंगे SECAM System के बारे में। ठीक है, तो SECAM System क्या होता है, एक टीवी स्टैंडर्ड होता है। इसके एक एक पॉइंट को बहुत आसानी से आपको समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं इसका सबसे पहले फुल फॉर्म। SECAM का फुल फॉर्म होता है सीक्वेंशियल कलर विथ मेमोरी। ठीक है, sequential colour with memory. SECAM का फुल फॉर्म होता है सीक्वेंशियल कलर विथ मेमोरी। ठीक है, आपको सबसे पहले इसका फुल फॉर्म तो पता ही होना चाहिए। सेकेंड पॉइंट, कब इसको डेवलप किया गया था? नाइनटीन सेवेंटी, नाइनटीन सेवेंटी में इसको डेवलप किया गया था। किसके द्वारा डेवलप किया गया था? फ्रांस के द्वारा डेवलप किया गया था। ठीक है, जो SECAM System है, ठीक है, उसको डेवलप किया गया था कब? नाइनटीन सेवेंटी में इसको डेवलप किया गया था। किसके द्वारा डेवलप किया गया था? तो फ्रांस के द्वारा डेवलप किया गया था। ठीक है, अगला point, in this system two chrominance signal are transmitted on alternate line in sequence. तो जो SECAM System होता है उसमें दो क्रोमिनेंस सिग्नल को हम लोग ट्रांसमिट करते हैं। दो क्रोमिनेंस सिग्नल मतलब क्या होता है कि जो कलर सिग्नल होते हैं, ठीक है, क्रोमिनेंस सिग्नल मतलब जो कलर सिग्नल होते हैं उनको हम लोग ट्रांसमिट करते हैं, वो भी अल्टरनेट, वो भी लाइन में, अल्टरनेट, अल्टरनेट लाइन में इन सीक्वेंस में। मतलब कहने का मतलब है कि पहली लाइन में हम लोग एक कलर को ट्रांसमिट करेंगे और दूसरे लाइन में दूसरे कलर को, इस तरह से हम लोग ट्रांसमिट करते हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब यही है कि ट्रांसमिट हम लोग करेंगे दोनों जो क्रोमिनेंस सिग्नल है। ठीक है, अभी हम लोग देखते हैं दो जो क्रोमिनेंस सिग्नल है कौन कौन से हैं। तो दोनों क्रोमिनेंस सिग्नल को हम लोग ट्रांसमिट करते हैं, बट कैसे ट्रांसमिट करते हैं? Alternate line in sequence, alternate line में हम लोग ट्रांसमिट करते हैं, वो भी सीक्वेंस में। ठीक है, एक के बाद एक। अगला point, as a result half of the colour information is lost on each line. तो इससे क्या होता है, हम लोग अल्टरनेटली एक एक लाइन में कलर को ट्रांसमिट करेंगे तो अधिकतर जो हर लाइन में जो डेटा होगा, जो कलर इंफॉर्मेशन होगा, वो लॉस्ट होने लगेगा। ठीक है, जो कलर इंफॉर्मेशन है वो आधा लगभग लॉस्ट होने लगेगा, हाफ लॉस्ट होने लगेगा उसका। ठीक है, इसके बाद अगला जो पॉइंट है दस, if one line red difference signal is transmitted then next line blue difference signal is transmitted. तो इससे इसमें क्या होता है, मैंने बताया कि पहले लाइन में एक कलर को अगर ट्रांसमिट कर रहे हैं तो दूसरे लाइन में दूसरा कलर ट्रांसमिट होगा। इससे क्या होता है कि इसका जो कलर इंफॉर्मेशन है उसका जो हाफ होगा, उसका जो आधा होगा इंफॉर्मेशन, वो लॉस्ट हो जाता है। इसीलिए ठीक है, अगर हम लोग पहले में रेड डिफरेंस को ट्रांसमिट कर रहे हैं, ठीक है, रेड डिफरेंस सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहे हैं, तो दूसरे में हम लोग ब्लू डिफरेंस सिग्नल को ट्रांसमिट करेंगे। ठीक है, अभी हम लोग देखते हैं रेड डिफरेंस सिग्नल और ब्लू ब्लू डिफरेंस सिग्नल क्या होते हैं। तो अगर हम लोग पहले लाइन में रेड डिफरेंस सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहे हैं तो दूसरे लाइन में ब्लू डिफरेंस सिग्नल को ट्रांसमिट करेंगे। अगर पहली लाइन में हम लोग ब्लू डिफरेंस सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहे हैं तो दूसरे लाइन में डिफरेंस सिग्नल है उसको हम लोग ट्रांसमिट करेंगे। ठीक है, इसका मतलब यही है। अब हम लोग देखते हैं कि जो b माइनस वाई वो लगभग इक्वल होता है डी बी के, ठीक है, आर माइनस वाई लगभग इक्वल होता है डी आर के। इसको बोलते हैं जो डी बी और डी आर है इसको बोलते हैं वेटेड सिग्नल। ठीक है, अभी इक्वल टू नहीं है, यहाँ पे कुछ वैल्यू होता है, जब यहाँ पे वैल्यू आप लिख देंगे तो यहाँ पे डी बी इक्वल टू हो जाएगा इतने के। अभी हम लोग देखते हैं क्योंकि जो वेटेड सिग्नल होता है, अगर हम लोग SECAM की बात कर रहे हैं तो इसमें जो वेटेड सिग्नल होता है डी बी होता है और डी आर होता है। ठीक है, तो इसका वैल्यू होता है, कितना वैल्यू होता है अभी हम लोग देखते हैं। तो अगर हम लोग डी आर वेटेड सिग्नल की बात कर रहे हैं तो डी आर इक्वल टू होता है minus one point nine R minus Y. ठीक है, तो इसको बोलते हैं वेटेड सिग्नल, क्योंकि यहाँ पे कुछ वैल्यू दी गई है इसलिए इसको बोलते हैं वेटेड सिग्नल। और यहाँ पे जो डी बी है इक्वल टू हो जाता है one point five B minus Y. ठीक है, यहाँ पे जो बी है ब्लू है, जो आर है वो रेड है, और यहाँ पे जो वाई है वो येलो नहीं है, कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पे जो वाई है येलो नहीं है बल्कि वो रिजल्टेंट है। जैसे जब हम लोग कलर मिक्सिंग पढ़ेंगे, एडिटिव कलर मिक्सिंग और सब्सट्रैक्टिव कलर मिक्सिंग, तो वहाँ पे आपकी आपको क्लियर हो जाएगा कि बी माइनस वाई कहाँ से हुआ, कैसे हुआ, आर माइनस वाई कैसे हुआ। अभी सिर्फ इतना ही आपको देखना है कि जो डी आर है इक्वल टू होता है minus one point nine bracket में आर माइनस वाई, जो डी बी होता है वन पॉइंट फाइव और बी माइनस वाई। ठीक है, तो आप में आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये कहाँ से आया है, वैल्यू कहाँ से आ गया इतना। तो इसका जो वैल्यू है वो डेरिवेशन आता है, इसका डिराइव होता है, लेकिन उतना डीपली हम लोग को नहीं पढ़ना है SECAM में, इसलिए सीधे सीधे वैल्यू हमने लिख दिया है। इसको आप एग्जाम में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के व्यू से। इसके बाद जो अगला पॉइंट है, like PAL SECAM system is also made of six to five interlaced line. तो हमने पाल सिस्टम पढ़ा है। पाल सिस्टम में क्या होता है कि जो इंटरलेस्ड लाइन होती है, जो मोनोक्रोम लाइन से होता है, ठीक है, वो टू सिक्स टू फाइव होता है, जबकि जो एन टी एस सी हमने पढ़ा है वो होता है आपका फाइव टू फाइव के इक्वल होता है। ठीक है, तो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं SECAM. SECAM जो होता है वो लाइक किसके लाइक होता है, पाल सिस्टम के। पाल सिस्टम में क्या होता था, six to five interlaced line होती थी। ठीक है, उसी तरह से SECAM में भी two six to five interlaced line होंगी। ठीक है, अगला point, D B and D R are given at different timing.
ठीक है, जो डीबी है और जो डीआर है इसको क्या बोलते हैं, वेटेड सिग्नल बोलते हैं। तो ये दोनों जो वेटेड सिग्नल है उसको डिफरेंट टाइम पे दे दिया जाता है, ठीक है, डिफरेंट टाइम पर उसको भेजा जाता है, but they are receive at same time at receiver. Transmitter से हम लोग तो ट्रांसमिट कर दिए, ठीक है, अलग अलग समय पे, मान लेते हैं पहले डीबी को ट्रांसमिट कर दिए, फिर दूसरे लाइन में डीआर को ट्रांसमिट कर दिए, लेकिन जब हम लोग इसको, ठीक है, जो वेटेड सिग्नल है इसको हम लोग जब रिसीव करेंगे रिसीवर पर, तो एक ही समय पर दोनों को रिसीव करेंगे, डीबी को और डीआर को एक ही समय पर हम लोग रिसीव कर पाएंगे, ठीक है, एक ही समय पर ट्रांसमिट जो रिसीवर है उसको हम लोग रिसीव करेंगे, डीबी और डीआर वेटेड सिग्नल को। अगला पॉइंट दस, a 64 microsecond delay line are used which confirms at both the signal are received simultaneously. Simultaneously मतलब होता है सेम टाइम पर, ठीक है, साइमल्टेनियसली मतलब होता है सेम टाइम पर। तो यहाँ पे 64 माइक्रोसेकंड का हम लोग डिले देते हैं, डिले लाइन देते हैं, डिले लाइन भी उसके साथ में ट्रांसमिट करते हैं ताकि हमको कंफर्म हो सके, हमको पता चल सके कि जो रिसीवर है वहाँ पर सेम टाइम पर हम लोग को जो वेटेड सिग्नल है वो प्राप्त हो गया है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे 64 माइक्रोसेकंड का डिले लाइन हम लोग प्रोवाइड करते हैं। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा, आ गया होगा अच्छे से। अगला point, in this system the weighted colour difference signal are called DB and DR. तो इस सिस्टम में जो भी कलर डिफरेंस सिग्नल है, वेटेड कलर डिफरेंस सिग्नल है, इसको क्या बोल रहे हैं हम लोग, डीबी और डीआर। डीबी और जो डी डी आर है इसी को हम लोग बोलते हैं कलर डिफरेंस सिग्नल, ठीक है। इसके बाद अगला जो पॉइंट है, they do not appear simultaneously on any time. एक ही समय पर अपीयर नहीं हो सकते हैं, ठीक है, एक ही लाइन, एक किसी भी लाइन में एक ही समय पर अपीयर नहीं हो सकते हैं दोनों। If D B appears on one line then D R appears next line. मैंने पहले ही बताया है कि अगर हम लोग पहले लाइन पे डी बी को ट्रांसमिट कर रहे हैं तो दूसरे लाइन पे कौन सा ट्रांसमिट होगा, डी आर ट्रांसमिट होगा। अगर हम लोग पहले लाइन पे डी आर ट्रांसमिट कर रहे हैं तो दूसरे लाइन पे कौन सा ट्रांसमिट होगा, डी बी होगा, ठीक है। इस तरह से होता है, एक ही समय पर दोनों को ट्रांसमिट नहीं कर सकते हैं SECAM System में। यही इसका डिसएडवांटेज है कि क्योंकि इसमें जो हाफ डेटा होता है, कलर जो कलर इंफॉर्मेशन होता है वो लगभग लॉस्ट हो जाता है, आधा लगभग लॉस्ट, पचास फिफ्टी परसेंट लगभग लॉस हो जाता है इसी कारण से, क्योंकि पहले लाइन में हम लोग पहले वेटेड सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं, दूसरे लाइन में फिर दूसरे को वेटेड वेटेड सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं, इसमें जो कलर इन्फॉर्मेशन है लॉस्ट होने का चांस बढ़ जाता है। अब हम लोग देखते हैं अगला point, phase error does not arise. इसमें क्या हो रहा था कि फेज जो एरर होगा वो बढ़ेगा नहीं, ठीक है, वो कांस्टेंट बना रहेगा, मतलब फेज एरर इसमें लगभग नहीं के बराबर होगा। इसके बाद अगला जो पॉइंट है, मॉड्यूलेशन तकनीक is used FM.
जो SECAM System हम लोग पढ़ रहे हैं उसमें जो हम लोग मॉड्यूलेशन का यूज़ कर रहे हैं वो एफएम है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड सिग्नल का हम लोग यूज़ करेंगे, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटर का यूज़ करेंगे। जबकि जो पाल सिस्टम और एन टी एस सी पढ़ा है हमने, वहाँ पे एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन का यूज़ कर रहे थे, ए एम एस सी का यूज़ कर रहे थे, ठीक है। लेकिन जो SECAM System है इसमें एफ एम का यूज़ करेंगे, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन का यूज़ करेंगे। अगला point, it is the cheapest system but resolution is reduced fifty percent. तो जो SECAM होता है वो चीपेस्ट सिस्टम होता है, बट इसका जो रिजोल्यूशन होता है उसको हम लोग फिफ्टी परसेंट रिड्यूस कर सकते हैं। अगला point, for colour high resolution is not needed. अगर हम लोग कलर की बात कर रहे हैं तो जो इसका रिजोल्यूशन होता है वो हाई होने की ज़रूरत नहीं होती है, हाई रिक्वायरमेंट नहीं होता है, हाई रिजोल्यूशन का रिक्वायरमेंट नहीं होता है फॉर कलर के लिए, ठीक है। लो रिजोल्यूशन होना चाहिए कलर के लिए। तो in SECAM video bandwidth is 6.5 megahertz use. तो जो हम लोग SECAM पढ़ रहे हैं इसमें जो वीडियो बैंडविड्थ होता है, वीडियो का जो बैंडविड्थ होता है वो 6.5 मेगाहर्ट्ज़ होता है, ठीक है। इसको भी याद करना होगा कि जो SECAM System है उसमें जो वीडियो का बैंडविड्थ होगा वो 6.5 मेगाहर्ट्ज़ यूज़ करेंगे, ठीक है। इतना तो हो गया, इसका बेसिक हो गया। अब हम लोग देखते हैं इसका ट्रांसमीटर और रिसीवर, जो कि आपके सिलेबस में नहीं है। इसका ट्रांसमीटर और रिसीवर SECAM का बहुत बड़ा, बहुत भयंकर है। अभी देखिएगा आप लोग तो समझ में आएगा कितना बड़ा है। ये है आपका SECAM का ब्लॉक डायग्राम। SECAM का जो ट्रांसमीटर का ब्लॉक डायग्राम है इस तरह से है। तो देख सकते हैं कितना ब्लॉक डायग्राम इसका लेंदी है, लेकिन आपके सिलेबस में इसको नहीं पढ़ना है, ठीक है, इसलिए इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। जो SECAM का ट्रांसमीटर है उसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। इसका जो रिसीवर है, रिसीवर का भी आप देख सकते हैं। तो SECAM का जो रिसीवर का ब्लॉक डायग्राम है कुछ इस फॉर्म में है, देख सकते हैं इतना सारा ब्लॉक है। इसमें आप जल्दी याद नहीं कर पाएंगे, इसको याद करना बहुत ही कठिन है। फिर भी ये सिलेबस में है नहीं आपके, इसको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो SECAM ट्रांसमीटर और रिसीवर है इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। अब हम लोग देखते हैं जो SECAM System है उसके कौन-कौन से एडवांटेज होते हैं और कौन-कौन से लिमिटेशंस होते हैं, कौन-कौन से डिसएडवांटेज होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कवर करेंगे इसका एडवांटेज क्या होता है। तो first point, regeneration of sub carrier is not required. इसमें क्या होता है, जो सब कैरियर्स होते हैं उनको फिर से जनरेट करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती, नीडेड नहीं होता है, ठीक है। अगला point, hue control is not required in SECAM. SECAM में हुई कंट्रोल की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। अगला point, saturation control also not required. इसमें जो सेचुरेशन कंट्रोल होता है उसका भी रिक्वायरमेंट नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? Because carrier amplitude in the FM modulator wave remain same. क्योंकि हम लोग यहाँ पे जो मॉडुलेटेड तकनीक का यूज़ कर रहे हैं वो एफएम तकनीक का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन का यूज़ कर रहे हैं। इस कारण से जो कैरियर का एम्पलीट्यूड होता है वो सेम बना रहता है, उसमें चेंजेस नहीं आता है।
अगला point, improved picture quality. SECAM में क्या होता है कि जो पिक्चर क्वालिटी होता है इम्प्रूव हो जाता है, इम्प्रूव होता है। अगला point, no cross talk interference. इसमें जो क्रॉस टॉक इंटरफेरेंस होता है वो भी नहीं होता है। अगला point, FM deduction is simple than AMSC deduction. तो इसमें क्या है कि जो डिडक्शन हम लोग यूज़ कर रहे हैं एफएम डिडक्शन, ठीक है, वो सिंपल होता है किसकी अपेक्षा, एएमएससी की अपेक्षा। अगला पॉइंट, नो फेज एरर। हमने बताया पहले ही कि जो SECAM है उसमें फेज एरर नहीं होगा। अब देखते हैं इसके लिमिटेशंस क्या है, इसका डिसएडवांटेज क्या है, ठीक है। तो vertical resolution is half because there is only one colour difference signal on a one line and half of the colour information is lost on each line. क्यों इसका डिसएडवांटेज यही है कि फर्स्ट लाइन में हम लोग एक वेटेड सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहे हैं और सेकंड लाइन में हम लोग जो नेक्स्ट लाइन है उसमें दूसरे जो वेटेड सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहे हैं। इससे क्या होता है कि जो आधा 50% जो कलर्ड इंफॉर्मेशन होता है वो लॉस्ट होने का चांस होता है, मतलब लॉस्ट ही हो जाता है 50%, ठीक है। तो यही इसका मेजर डिसएडवांटेज है SECAM का। तो आई होप यह Video Lecture आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि SECAM क्या होता है, इसका जो बेसिक होता है बेसिक नॉलेज क्या होता है, इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या होता है। तो मैंने बताया जो SECAM है उसका ट्रांसमीटर और रिसीवर का ब्लॉक डायग्राम आपको नहीं पढ़ना है क्योंकि बहुत लेंदी है, आपके सिलेबस में भी नहीं है, ठीक है। इतना आपके लिए काफ़ी है। अगर 4 नंबर में 3 नंबर में क्वेश्चन आ जाता है तो आसानी से आप इतना लिख लेंगे, बहुत सारा नंबर आपको मिलेगा उसमें, ठीक है। तो वीडियो पसंद आएगा, वीडियो समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि उनका उनका भी हेल्प हो सके। और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा क्योंकि इसी तरह का Video Lecture आगे भी आता रहेगा। हमारा कोशिश यही है कि आपको मैक्सिमम नंबर हम गेन करा सकें, ठीक है। तो तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद।